बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मेरा नाम है फ़ातिमा और आप देख रहे हैं FM's Bawarchi khana। दोस्तों आज बकरा ईद स्पेशल में मैं आपको बनाना सिखाऊंगी namkeen pyaz gosht ki recipe, जो कि बहुत मज़े का बनता है। सिंपल और इजी सी रेसिपी है, हर कोई इजीली बना सकता है। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। namkeen gosht बनाने के लिए सबसे पहले आपने आधा किलो गोश्त लेना है। मैंने यहाँ पे बीफ का गोश्त लिया है, इसके अंदर हड्डियाँ भी ज़रूर होनी चाहिए। इसके बाद आपने इसे प्रेशर में डाल देना है गोश्त को अच्छे से वॉश करके। फिर इसमें तीन ग्लास आपने पानी के डालने हैं। इतना पानी डालना है कि गोश्त अच्छे से पानी में डिप हो जाए। इसके बाद आपने इसमें शामिल करना है वन टीस्पून जितना नमक। फिर इसमें मैं शामिल करूँगी हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्चें, one fourth teaspoon black pepper powder यानी कि काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। आप चाहें तो अदरक लहसुन कूट के भी डाल सकते हैं फ्रेश। ये सारी चीज़ें डालने के बाद आपने इसमें दो चम्मच बड़े ऑयल के डालने हैं, यानी कि टू टेबल स्पून ऑयल। मिक्स करेंगे इस सबको और मिक्स करने के बाद आपने कुकर को बंद करना है और सीटी लगा देनी है गोश्त को तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए। जब सीटी बोलना स्टार्ट होगी तब से आपने टाइम को नोट कर लेना है और पंद्रह मिनट के लिए सीटी को बोलने देना है। मीनवाइल आपने क्या करना है, आपने ब्लेंडर लेना है, इसके अंदर तीन हरी मिर्चें और दो अदद बड़े प्याज आपने कट करके मोटे मोटे डाल देने हैं। फिर इसमें आधा ग्लास आपने पानी डालना है, ब्लेंड कर लेना है इन सब चीज़ों को अच्छे से। मीनवाइल चैनल पे न्यू है, वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। अब एक कढ़ाई में आधा कप ऑयल लें और हरी मिर्चें और प्याज का जो पेस्ट हमने रेडी किया था वो इसमें शामिल कर दें। तकरीबन आपने पाँच से छः मिनट के लिए इस पेस्ट को अच्छे से पका लेना है ऑयल के अंदर। इतना आपने पकाना है कि सारा पानी ड्राई हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुकर को अच्छे से सीटी आ चुकी थी और गोश्त अच्छे से गल गया है। अब आपने यहाँ पे नोटिस करना है कि सारा पानी ड्राई हो चुका है। इस स्टेज पे आपने इसके अंदर शामिल कर देना है आधा कप दही का। दही मैंने अच्छे से फेंट लिया, फिर इसमें शामिल किया है। अब तकरीबन आपने इसको इतना अच्छा भूनना है कि सारा पानी ड्राई हो जाए और प्याज का कलर जो है वो गोल्डन सा हो जाए, ऑयल ऊपर आ जाए। आप देख सकते हैं प्याज़ों ने ऑयल छोड़ दिया है। अब आपने इसमें शामिल कर देना है गोश्त, जो कि हमने अच्छे से सीटी लगा के गला लिया था। गोश्त मैंने डाल दिया है। गोश्त डालने के बाद अब आपने इसे फ्राई करना है तकरीबन पाँच मिनट के लिए दरमियानी आंच के ऊपर। इसके अंदर मैं दो से तीन चम्मच भर के यखनी के भी डालूँगी। ये वही पानी वही यखनी है जिसमें हमने गोश्त को अच्छे से टेंडर किया है, गलाया है, वही मैंने यखनी यहाँ पे इस्तेमाल की है। अब पाँच मिनट हो चुके हैं गोश्त को भूनते हुए। इसमें मैं शामिल कर दूंगी सारी यखनी जो कि हमारे पास बाकी की बची हुई है ना, वो सारी इसमें मैं डाल दूंगी कुकर के अंदर से, और कुकर को बिल्कुल आपने खाली कर देना है। सारी यखनी डालने के बाद इसे अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। चम्मच चला दें इसके अंदर।
अब आपने इसको कवर करना है और कवर करके आपने 10 मिनट के लिए इसको कुक कर लेना है और ये आपने लो हीट पे कुक करना है। आंच अभी आपने लो कर देनी है। गाइस, इस 10 मिनट के दौरान आपने एक दफ़ा इसके अंदर चम्मच लाजमी चलाना है ताकि मसाला नीचे ना लगे। और 10 मिनट के बाद आपने ढकना उठाना है, इसको मिक्स कर लें एक दफ़ा। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर बस थोड़ी सी कसर रह चुकी है, ऑयल ऊपर आ जाएगा तो it means कि ये डन हो चुका है। मैं इसे कवर करूंगी, मज़ीद इसे 2 से 3 मिनट के लिए हम कुक कर लेंगे लो फ्लेम के ऊपर। 2 से 3 मिनट के बाद आपने ढकना उठाना है और आपका मज़ेदार सा namkeen pyaz gosht बनके रेडी हो चुका है। ये आप देख सकते हैं साइड्स पे ऑयल भी आ चुका है, तो it means कि हमारा namkeen pyaz gosht बनके रेडी हो चुका है। अब इसके ऊपर आपने डालना है लंबा बारीक कटा हुआ अदरक तकरीबन 1 चम्मच, ग्रीन चिली यानी कि हरी मिर्चें जाएंगी 2 अदद, साबित ही मैंने ली हैं, और नींबू के स्लाइसेस यानी कि लेमन स्लाइसेस हम इसमें डालेंगे। 2 से 3 लेमन स्लाइसेस आप कट करके डाल दें या एक नींबू ले लें, उसके स्लाइस करें और वो इसमें शामिल कर दें। इसे मिक्स करेंगे हम और ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब मैं इसे सर्व करके आपको दिखाती हूँ। चूल्हा मैं यहाँ पे बंद कर दूँगी। गाइस, आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि इस रेसिपी के अंदर बहुत कम मसाले गए हैं और इवन टमाटर भी नहीं गए हैं। तो ये रेसिपी बिल्कुल ऑथेंटिक रेसिपी है, इसके अंदर आपने कोई भी अलग से चेंजेस नहीं करने हैं, बिल्कुल इसी तरीके से आपने बनानी है। सिंपल सी रेसिपी है, इजी सी रेसिपी है, लेकिन बनती कमाल की है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा Bakra Eid के ऊपर, मुझे फीडबैक दीजिएगा इन द कॉमेंट सेक्शन कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कॉमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching, take care, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।